सातवां टॉपिक है भारतीय परिधान और चित्रकारी। पहला प्रश्न है, वह कपड़ा कौन सा है जिसे भारत के स्वतंत्रता संग्राम के प्रतीक होने का गौरव प्राप्त है? तो ऑप्शन नंबर ए, खादी। भारत का पहला पोशाक संग्रहालय किस राज्य में स्थित है? तो ऑप्शन नंबर ए, गोवा। दुल्हनों द्वारा पहनी जाने वाली पोटलोई पोशाक किस राज्य से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर डी, मणिपुर से। गुजरात की पारंपरिक बुनाई को खाली स्थान के रूप में जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी, पटोला। मेखला चादर किस राज्य की एक पारंपरिक पोशाक है? तो ऑप्शन नंबर डी, असम की। पोचमपल्ली इकत साड़ी और पोशाक सामग्री जो अपने पारंपरिक ज्यामितीय पैटर्न के लिए प्रसिद्ध है, किस राज्य से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर ए, तेलंगाना। पंचे राज्य में पुरुषों द्वारा पहना जाने वाला एक पारंपरिक सारंग है। ऑप्शन नंबर बी, कर्नाटक राज्य में। पुंचई कहाँ की पारंपरिक पोशाक है? तो ऑप्शन नंबर बी, मिजोरम की। पैठणी साड़ी किस राज्य से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर ए, महाराष्ट्र। घ खाली स्थान में पुरुषों का पारंपरिक और राष्ट्रीय परिधान है। ऑप्शन नंबर सी, भूटान में। आदिवासियों में कटकी वस्त्र पहना जाता है। ऑप्शन नंबर बी, अविवाहित युवतियों द्वारा। अगला प्रश्न है, बुख्तरी वस्त्र क्या है? तो ऑप्शन नंबर बी, ग्रामीण क्षेत्रों में पुरुषों के शरीर के ऊपरी भाग में पहना जाने वाला वस्त्र। परंपरागत राजस्थानी पहचान की वेशभूषा है। ऑप्शन नंबर सी, साफा। कौन सा वस्त्र ओढ़नी का प्रकार नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए, ठमड़ा। अमरशाही है। ऑप्शन नंबर डी, पगड़ी का प्रकार।
सोलहवां प्रश्न है, केरी भांत की ओढ़नी, लहर भांत की ओढ़नी, तारा भांत की ओढ़नी, ज्वार भांत की ओढ़नी का प्रचलन है। तो ऑप्शन नंबर सी आदिवासियों में। विधवा महिलाओं द्वारा ओढ़े जाने वाली काले रंग की ओढ़नी कहलाती है। ऑप्शन ए चीड़ का पोमचा। अठारहवां प्रश्न है, धोती गमछा खाली स्थान के स्वदेशी वस्त्र का प्रतीक है। तो ऑप्शन नंबर सी असम। भारत का कौन सा क्षेत्र पटोला प्रिंट दुपट्टों के लिए प्रसिद्ध है? तो option number B Gujarat. Mysore PETA एक पारंपरिक पोशाक है जिसे खाली स्थान में पहना जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी कर्नाटक। मिर्जई और बंडी सफ़ेद या काले रंग की जैकेट का एक प्रकार क्षेत्र में लोकप्रिय है। ऑप्शन नंबर सी बुंदेलखंड और मालवा। रेहुक खीम या काउरी शॉल किस राज्य के पारंपरिक परिधान है? तो ऑप्शन नंबर डी नागालैंड के। बायोपा किस प्रदेश की जनजातियों की एक प्रकार एक पारंपरिक पगड़ी है? Option number B Arunachal Pradesh. राहिदे की महिलाओं द्वारा ओढ़ा जाने वाला एक लंबा दुपट्टा है जो उनके सिर को ठंडी हवा से बचाने के साथ साथ उनकी परंपरागत सामाजिक आत्मीयता को प्रदर्शित करता है। तो option number D Himachal Pradesh. Thangka चित्रकला में सूत या रेशम से बने कपड़ों पर भगवान के चित्र बने होते हैं। ऑप्शन नंबर बी बुद्ध। किस बकरियों के आंतरिक फर को पश्मीना शॉल नामक महीन शॉल से बुना जाता है? ऑप्शन नंबर ए कश्मीरी बकरी। चेरियल स्क्रॉल भारत का एक लुप्तप्राय कला रूप है जिसका अभ्यास कई पीढ़ियों से एक परिवार नक्काशी परिवार के द्वारा किया जा रहा है। वर्तमान में उस राज्य का नाम बताएँ जहाँ की यह कला है। तो option number D Telangana. Mural paintings का भारत में विकास हुआ था। तो ऑप्शन नंबर ए दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व से दसवीं शताब्दी।
किस समकालीन चित्रकार ने महात्मा गांधी पर चित्रों की एक श्रृंखला बनाई थी? Option number D, Atul Dodiya ने। निम्नलिखित में से किस राज्य में कजली पेंटिंग पारंपरिक रूप से संबंधित है, जिसमें ब्रश का उपयोग नहीं किया जाता है? ऑप्शन नंबर डी, राजस्थान में। पैतकर पेंटिंग के अद्वितीय सांस्कृतिक प्रतीक हैं। ऑप्शन ए, झारखंड के। गहनों में नक्काशी या खांचे पर रंगीन दंतवल्क से लेप चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर सी, मीनाकारी। भारत का कौन सा शहर कढ़ाई की सर्वाधिक पारंपरिक शैलियों में से एक चिकनकारी के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है? तो option number B, Lucknow. Warli लोक चित्रकारी किस राज्य की लोक कला का एक रूप है? Option A, Maharashtra. आठवां।